नमस्कार दोस्तों दोस्तों GeoJourney में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने कल शुरुआत की थी weathering की, और weathering भी हम लोग देख रहे थे कि एक्सोजेनेटिक जो process है, एक्सोजेनेटिक जो फोर्सेस हैं उनके बारे में हम ने बात करनी शुरू की थी और उसमें हम लोगों ने बात की थी सबसे पहले weathering की। और weathering में हमने पढ़ा था कि weathering क्या होती है सबसे पहले तो, और उसके बाद उसके मीनिंग देखा था हम लोगों ने, उसके बाद उसकी डेफिनेशन के बारे में थोड़ी सी बात की थी, और फिर ये देखा था कि जो weathering है उस weathering से कैसे लैंडफॉर्म बन सकते हैं और उसके जो weathering है उसको कौन-कौन से जो फैक्टर हैं वो इफेक्ट करते हैं। तो दोस्तों आज weathering के जो लेक्चर है या weathering की जो वार्तालाप थी उसको और आगे बढ़ाते हैं और आज देखते हैं कि टाइप ऑफ weathering, मतलब weathering के प्रकार कौन-कौन से हैं। दोस्तों आपने देखा था कि weathering बेसिकली थ्री टाइप की है और कुछ बुक्स में फोर टाइप की दी हुई है। तो हम फोर टाइप की weathering देख लेते हैं। सबसे पहले कौन सी weathering है, physical weathering. दोस्तों physical weathering, जैसा कि इसके नाम से ही पता है, physical weathering मतलब भौतिक अपक्षय, भौतिक अपक्षय। Well, physical weathering process depend on the some allied forces. Well, physical weathering में हम लोगों ने कल देखा था कि एक चट्टान है, जब मैंने आपको कुछ कारक बताए थे, ये मैंने कुछ आपसे बात की थी जब, तो मैंने कुछ एग्जाम्पल बताए थे, ये एग्जाम्पल आपको बताया था, ये एग्जाम्पल आपको बताया था, और एक ये एग्जाम्पल भी बताया था कि ये स्लोप से ये जो चट्टान है वो टूट के यहाँ पे गिर जाएगी। तो ये टूट के गिरती क्यों है, इसके बारे में हम लोगों ने बात की थी। और इसमें बात की थी कि जो हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स है, जो गुरुत्वाकर्षण बल है, उस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण इस ये ऊपर से नीचे गिरती है। तो जो भौतिक जो weathering है उस पर क्या-क्या चीज प्रभाव डालती है, कौन-कौन से फोर्स उसके ऊपर प्रभाव डालते हैं, सबसे पहले ये देखते हैं। उससे भी पहले हम देखते हैं कि physical weathering क्या होती है, भौतिक अपक्षय क्या होता है। तो दोस्तों भौतिक अपक्षय का मतलब है कि जो वायु, तापमान, उष्मा, बारिश इत्यादि के द्वारा या अन्य कुछ एजेंट के द्वारा या हिमानी के द्वारा, वायु, जल, परिहिमानी, हिमानी के द्वारा जो चट्टानें हैं उन चट्टानों का टूट के मिट्टी में बदलना या उन चट्टानों का टूट के वहीं पे गिर जाना, उसको क्या बोलते हैं, physical weathering. मतलब कोई चट्टान है ये, इस चट्टान का धीरे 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 ये चट्टान ये है कि ये मिट्टी में तब्दील हो जाए या फिर ये चट्टान टूट के इसका जो शेप है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में या फिर बड़े-बड़े ब्लॉक के अंदर ये डिवाइड हो जाए, मतलब जो इसका बेसिक स्वरूप था वो स्वरूप बदल जाए। अब इसके लिए कौन-कौन से फोर्स जिम्मेवार है, तो सबसे पहले ग्रेविटेशनल फोर्स मतलब गुरुत्वाकर्षण बल।
Expansion force due to temperature और वाटर प्रेशर, इन चीजों को हम जब इसके आगे सब इसको बात ही करते हैं कि ग्रेविटी जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो कैसे प्रभावित करता है physical weathering को। सेकंड क्या है कि जो एक्सपेंशन ऑफ फोर्सेस और टेम्परेचर के कारण जो चट्टानें हैं उनके अंदर फैलाव आता है और सिकुड़ती हैं, उसके कारण भी physical weathering होती है। और थर्ड क्या है, वाटर प्रेशर, जो वायु का जो वाटर प्रेशर है, जो जल का दबाव है, उसके कारण भी physical weathering होती है, उसके कारण भी चट्टानों के ऊपर इंपैक्ट होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं physical weathering की। सबसे पहले आपने देखा होगा इस प्रकार की स्थलाकृति कि ये बड़े-बड़े ब्लॉक, ये देख रहे हो ना आप, ये बड़े-बड़े ब्लॉक है ना दोस्तों, ये कैसे बनते हैं, कभी आपके भी दिमाग में आया होगा। तो ये physical weathering का एक टाइप है। इस physical weathering में क्या होता है, इस टाइप में क्या होगा कि जब, जब किसी मरुस्थल एरिया के अंदर या डेजर्ट एरिया के अंदर या कहीं गर्म क्षेत्र के अंदर जहां पर तापमान बहुत ज्यादा होता है, तो ये जो चट्टानें हैं, इन चट्टानों का स्ट्रक्चर आप लोगों को पता ही है कि ये चट्टानें किसी न किसी खनिजों से बनी हुई है, कुछ न कुछ कारकों से बनी हुई है, कुछ minerals इसके अंदर होते हैं। तो जब किसी टेम्परेचर की, जब किसी चट्टान का टेम्परेचर बढ़ता है, जिस जब किसी चट्टान का टेम्परेचर को बढ़ाया जाता है तो उसके ऊपर उसके इम्पैक्ट होते हैं, उसके प्रभाव पड़ते हैं, और उस प्रभाव के कारण दोस्तों इन चट्टानों का निर्माण होता है, इन टुकड़ों का निर्माण होता है। अब ये देखते हैं कि देखो हम लोगों ने बात की थी रॉक की, चट्टानों की। rocks के बारे में हम लोगों ने देखा था कि आग्नेय चट्टान, आग्नेय, ये कुछ देखी थी ना, आग्नेय चट्टान, अवसादी, और तीसरे प्रकार की चट्टान कौन सी थी, रूपांतरित। तो ये तीनों प्रकार की जो चट्टानें हैं, इन चट्टानों के ऊपर तापमान का भी अलग-अलग तरह से प्रभाव पड़ता है। तो इस प्रकार के ब्लॉक किस प्रकार की चट्टानों में बनेंगे? तो दोस्तों इस प्रकार के जो ब्लॉक है वो जो आग्नेय चट्टान है, जो इग्नियस रॉक है, जिनके अंदर छोटे-छोटे मॉलिक्यूल हैं। देखो इसके अंदर आप देखोगे ना कि छोटे-छोटे मॉलिक्यूल हैं या जो रवे हैं वो बड़े-बड़े हैं, उनके कारण जब तापमान जब उनके ऊपर पड़ता है, जब टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तो वो क्या करती हैं, फैलती हैं और सिकुड़ती हैं। और जब वो फैलती और सिकुड़ती हैं दोस्तों, तो उनके अंदर इस प्रकार के ब्लॉक या इस प्रकार की जो क्रैक आ जाते हैं, जिससे एक बड़ी चट्टान छोटे-छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो जाती है। आप इस, ये जो हमारे पास फिलहाल हमारे पास जो ये ब्लॉक देख रहे हैं दोस्तों, ये कब एक पूरी की पूरी चट्टान का ही ब्लॉक है। ये पहले पूरी एक चट्टान थी, बट जैसे ही टेम्परेचर इसका बढ़ा, इसको छोटे-छोटे ब्लॉक में डिवाइड कर दिया। सेकंड कारण क्या है दोस्तों, सेकंड किस तरह का है? अब एक पूरी चट्टान है, मतलब आप लोगों ने देखा होगा कि सभी जो चट्टानें हैं वो ब्लॉक्स के अंदर नहीं टूटती, नहीं टूटती ना। कुछ चट्टानें धीरे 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 छोटे छोटे कणों के अंदर या छोटे छोटे जो मॉलिक्यूल है या छोटे छोटे, आपने देखा होगा कि जो छोटी छोटी बजरी हैं उनके अंदर कन्वर्ट हो जाती है, जैसे कि ये चट्टान है। आप देख रहे हैं कि ये पूरी की पूरी चट्टान है, ये पूरी की पूरी चट्टान है, और ये चट्टान आप देखोगे कि धीरे धीरे थोड़े छोटे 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 ये जो क्या है, जो ग्रेनुलर है या जो बजरी है, उन बजरी के अंदर ये कन्वर्ट हो जाती है। तो ये बजरी के अंदर कौन सी, किस तरीके की चट्टानें और किस प्रकार ये चट्टानें इस बजरी के अंदर कन्वर्ट होती है, एक बड़ी चट्टान छोटी छोटी बजरी के अंदर कन्वर्ट होती। दोस्तों जो पिछली बात थी, जो पिछली बार, जो पिछला हम लोगों ने देखा था कि टेम्परेचर के कारण बड़े बड़े ब्लॉक के अंदर टूटना, और सेकंड हम देख रहे हैं कि टेम्परेचर के कारण ही, टेम्परेचर के कारण ही छोटे छोटे ब्लॉक के अंदर, छोटी छोटी बजरी के अंदर टूटना, इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें आ, क्या अंतर है? तो दोस्तों जो चट्टान है, एक ये चट्टान है पूरी, ये चट्टान है, इस चट्टान के अंदर आप देख रहे हैं कि ये जो छोटे छोटे मॉलिक्यूल हैं, ये जो छोटे छोटे इसके वो हैं पार्ट हैं, ये देखो इस प्रकार के ये जो पार्ट है, इनसे दोस्तों ये चट्टान बनी हुई है। और ये आपको भी पता है कि बहुत सारे मॉलिक्यूल इसके अंदर हैं, बहुत सारे खनिज हैं। जब इनके ऊपर तापमान से प्रभाव होता है, जब तापमान के कारण परिवर्तन होता है, तो तापमान में परिवर्तन के कारण कुछ खनिज, जैसे लगाओ कि ये जो हमारा वो है, लगाओ ये वाला जो मॉलिक्यूल है, ये वाला है, ये वाला है और ये वाला है, इन चारों के ऊपर तापमान का प्रभाव पड़ा और इन्होंने ये जो छोटे खनिज थे, ये जो छोटे मॉलिक्यूल थे, ये फैल गई, ये आगे फैला, पीछे फैला, इसने अपना आकार बढ़ा लिया, मतलब ये इतना बड़ा हो गया, क्योंकि ये फैल गया तो इसके बाद इसका आकार बढ़ा ना, उसके बाद इस सेकंड का भी आकार बढ़ा, थर्ड का भी बढ़ गया और फोर्थ का भी बढ़ गया। जब इस चट्टान के अंदर ऐसे आकार बढ़ने शुरू हुए और जब रात को टेम्परेचर कम हुआ तो दोबारा से फिर इन्होंने नॉर्मल आकार ले लिया। अब एक देखो, किसी कोई भी रोक है, एक बार फैल गई, दोबारा से फिर सिकुड़ गई, मतलब उसके अंदर जो जो चट्टाने के अंदर जो खनिज थे वो खनिज के कुछ कण, मतलब सारे कण नहीं, यहाँ पर कुछ कण कुछ कण फैल गए, दोबारा से फिर उसी जगह पे आ गए, फिर फैल गए नेक्स्ट डे, फिर उसी जगह पे आ गए, तीसरे दिन फिर फैल गए, फिर उसी जगह पे आ गए। तो इससे क्या है कि ये चट्टान भुरभुरी हो जाएगी। मतलब इस चट्टान के अंदर ये जो खनिज है, जब ये खनिज फैलेंगे तो इसको भी प्रभावित करेंगे, इस खनिज को भी प्रभावित करेंगे, इस खनिज को भी प्रभावित करेंगे, इस खनिज को भी करेंगे और इस खनिज को भी करेंगे। जब इनके अंदर थोड़ी धीरे धीरे गति होनी शुरू होगी खनिजों के अंदर ही, तो ये चट्टान भुरभुरी अवस्था में या फिर ये ग्रेवल या बजरी के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी, टूट जाएगी। और जो पहले वाली थी, जो ब्लॉक चट्टान थी, जो ब्लॉक के टेम्परेचर के कारण ब्लॉक में डिवाइड कौन सी चट्टानें होती हैं, तो दोस्तों जो आग्नेय चट्टानें होती हैं वो जब एक मॉलिक्यूल से, जब एक प्रकार के खनिज से बनी होती हैं, तो जब उनके ऊपर तापमान, जब उनके ऊपर दबाव दिया जाता है, जब सॉरी उनके ऊपर तापमान को बढ़ाया जाता है, तो दोस्तों वो जो चट्टान है वो चट्टान फैल जाती है, और जब वो फैलती है तो उसके अंदर क्रैक आ जाते हैं। जहां भी, जहां पर भी अलग तरह की व्यवस्थाएं मिलती हैं, अलग तरह की खनिज की लेयर मिलती है। इसको और अच्छे तरीके से समझते हैं। इसमें आप लोगों ने देखा कि जो खनिज थे हमारे वो मिक्स थे। क्या थे? खनिज हमारे मिक्स थे, या फिर एक चट्टान थी, या लगाओ एक ही एक हमारा कमरा था, उतनी बड़ी एक चट्टान थी, और उसके अंदर जैसे जैसे आप बच्चे बैठे हैं या फिर ये जो सारा सामान रखा है उस प्रकार के छोटे छोटे कण थे, और उन कणों के फैलाव के कारण ये पूरी की पूरी भुरभुरी अवस्था में होगी। अब यही का यही इंप्लीमेंटेशन इस पे करते हैं। मतलब अब ये क्या है कि हमारे पास एक पूरे के पूरा रूम था, उस रूम में एक जो एक जो जो लाइन थी, ये एक ये लाइन और एक ये लाइन, जो लाइनें हैं, इन लाइनों के अंदर खनिज जो खनिज तत्व थे या जो खनिज की परत थी, वो जो मॉलिक्यूल थे वो अलग तरह के थे, और बाकी ये जो मॉलिक्यूल थे दोस्तों, ये जो मॉलिक्यूल थे ये अलग तरह के, के थे। तो अब आप लोगों ने देखा कि जब भी हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो ये जो मॉलिक्यूल थे, ये जो इस लाइन वाले जो मॉलिक्यूल थे, इन मॉलिक्यूलों के अंदर फैलाव हुआ, इस लाइन वाले मॉलिक्यूल के अंदर फैलाव हुआ, और जब ये इनके अंदर फैलाव हुआ, बट ये जो अदर थे, ये ये वाले, ये वाले, ये वाले, और इनके अंदर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। तो अब जब ये फैलेंगे तो ये इस साइड फैलेगा या इस साइड फैलेगा, तो इससे क्या होगा, एक ब्लॉक का निर्माण हो जाएगा, एक चट्टान डिवाइड हो जाएगी। इसी प्रकार फिर आगे डिवाइड हो जाएगी, इस प्रकार फिर आगे डिवाइड हो जाएगी। दोस्तों ये जो पार्ट होते हैं, ये जो क्रैक होते हैं, ये चट्टान के जो क्या होते हैं कि जो वीक पॉइंट होते हैं या फिर वीक एरिया होते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं।
ये जो रॉक है दोस्तों, ये घटना कब घटती है? जब किसी टेम्परेचर के अंदर, जब किसी तापमान के अंदर, या मतलब किसी भी मरुस्थल के अंदर जब उस टेम्परेचर पर कोई भी चट्टान फैल जाती है, मतलब यही चट्टान देखते हैं, जब इसके ऊपर सूर्य, जब इसके ऊपर सूर्य के कारण ये चट्टान फैल जाती है, मतलब ये एग्जैक्ट इतना था बट ये अब क्या हुआ, ये तापमान के कारण ये बढ़नी शुरू होगी और ये बढ़ी और इतनी बढ़ गई, इतनी बड़ी। जब ये इतनी बड़ी हुई दोस्तों, जब इतना ये फैलाव हुआ और जब एकदम इसके ऊपर, एकदम इसके ऊपर बारिश आ जाती है तो क्या होगा, इसके अंदर चटकने आ जाती हैं, एकदम चटक जाती है, ये कई भागों में डिवाइड हो जाती है। इसका एक अच्छा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, शीशा। जो शीशा है ना, ये वाला, ये वाला जो शीशा है हमारा, कोई भी जो कांच है, जब उसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है, क्योंकि आपको पता है कि जो कांच है उसको मेल्ट करके ही शेप में डाला जाता है, बट जब बहुत जो मजबूत जो कांच है, जो बहुत गर्म कांच है, उसको जब ठंडे उसमें डालते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो टूट जाता है। इसका घर में आप एग्जाम्पल देखोगे तो जो हमारे कांच के जो गिलास हैं, जी, जिसको हम बेसिकली यूज करते हैं, जब वो उसको बहुत ज़्यादा गर्म किया जाए और एकदम किसी ठंडे पानी में डाल दिया जाए, जो ठंडे पानी की बकेट है उसमें डाल दिया जाएगा, तो वो क्या होगा, छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो जाएगा या फिर टूट जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, block distinction due to force. अब पहले हम लोगों ने देखा कि टेम्परेचर के कारण किसी चट्टान का डिवाइड होना छोटे-छोटे ब्लॉक के अंदर, जो बड़े या बड़े-बड़े ब्लॉक के अंदर या छोटी-छोटी बजरी के अंदर डिवाइड होना। अब देखते हैं फोर्स। फोर्स मतलब होता है पाला या फिर पानी का जमना। फोर्स होता है पाला। अब ये क्या है कि देखो, कोई भी चट्टान है, ये चट्टान है हमारे पास, ये चट्टान है, ये पूरी की पूरी ऐसे चट्टान थी, इसके अंदर छोटे से क्रैक थे, एक क्रैक ये था, एक क्रैक ये था, एक क्रैक ये था। तो जब ये छोटा सा क्रैक था तो इसके ऊपर अंदर जब सुबह हुई या फिर जब रात हुई, तो रात हुई तो क्या जब ओस का जो पानी है हमारा, या जो हमारी नेचर के अंदर, जो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर जो पानी है जिसको हम ओस बोलते हैं, वो ओस का जो पानी है यहाँ पे इकट्ठा हो गया, यहाँ पर ये इकट्ठा हुआ, और जब ये यहाँ पर इकट्ठा हुआ तो जब रात को टेम्परेचर, मरुस्थल का टेम्परेचर या किसी क्षेत्र विशेष का टेम्परेचर कम होता है, तो ये जो जो ये जो पानी है, ये जो पानी के कण हैं वो जम जाते हैं। और आपको पता है कि पानी की एक प्रॉपर्टी होती है, उस प्रॉपर्टी में क्या है कि जब भी पानी जमता है तो उसका फैलाव होता है। इसका एग्जाम्पल हम हमारी फ्रीज के अंदर देख लेते हैं। आप जब भी आ, किसी फ्रीज का के अंदर जो फ्रीजर है उसमें जब भी आप पानी रखते हो बर्फ जमाने के लिए, तो आप देखोगे कि जो आपने पानी रखा था एक गिलास के अंदर या फिर किसी उस बॉक्स के अंदर, वो आप उससे नीचे रखते हो, रखते हो ना। ये कोई आपका बाउल है, ये कुछ आपका बाउल है और इसमें आप इसका इतना भर के ही पानी रखते हो, इतना भर के ही पानी रखते हो, बट जब ये जमता है पानी तो क्या होगा कि ये जो बर्फ है ये यहाँ तक जमी होगी। कहाँ तक जमी होगी? यहाँ तक जमी होगी। मतलब क्या हुआ, पानी ने अपना फैलाव किया, फैलाव किया ना। वही सेम सिचुएशन दोस्तों इस एरिया के अंदर होती है। तो पहली जो लेयर थी उसमें जमना शुरू हुआ और धीरे धीरे क्या हुआ, इसने इस जमने के कारण ये जो एरिया था, ये जो एरिया था, इस एरिया का विकास होना शुरू हुआ। ये क्रैक बढ़ा, जब क्रैक बढ़ा तो आगे फिर नेक्स्ट डे इसके अंदर पानी की जो मात्रा थी वो और ज्यादा आई ओस के कारण। उसके बाद फिर ये जमा हुआ, फिर फैल गया, उसके बाद फिर फैल गया और धीरे धीरे क्या होगा, क्रैक बढ़ता रहा, जिस क्रैक के बढ़ने के कारण दोस्तों ये पूरी की पूरी चट्टान डिवाइड होगी। और देखते हैं next, exploration due to temperature and winds. अभी तक हम लोगों ने देखा टेम्परेचर, उसके बाद देखा अब टेम्परेचर के अंदर भी देखा कि एक ब्लॉक में डिवाइड हो जाता है या फिर छोटी छोटी बजरियों में डिवाइड हो जाता है, या फिर जब टेम्परेचर ज़्यादा है तो बारिश आ जाती है तो वो छोटे छोटे टुकड़ों में स्कैटरिंग या जैसे कांच टूटता है वैसे बढ़ता है। फिर हम लोगों ने देखा कि जो पाला है, जो फोस्ट है, उसके जमने से चट्टान भी टूट सकती है। अब देखते हैं कि क्या टेम्परेचर और हवा के कारण भी चट्टानों का टूटना या फिर चट्टानों का एक मिट्टी में कन्वर्ट होना या छोटे छोटे कणों के अंदर कन्वर्ट होना पॉसिबल है। ये देखते हैं घटना, ये घटना कैसे घटती। दोस्तों ये जो आप रॉक देख रहे हैं, ये जो रॉक है पूरी की पूरी रॉक है, ये एक अग्नेय रॉक है या अग्नेय चट्टान है।
और आग्नेय चट्टान पे जब टेम्परेचर बढ़ता है, जब टेम्परेचर बढ़ता है तो क्या होगा, वही सेम प्रोसेस यहाँ पर भी, वो जो कण थे उन कणों के कारण जो जो नीचे वाली लेयर थी वो फैलनी शुरू होगी। और इस फैलाव के कारण जो ऊपर की परत थी, क्योंकि आपको पता है कि ये सूर्य है, इस पूरी चीज को देखते हैं हम लोग, देखो ये सूर्य है और ये हमारी रॉक, ये हमारी रॉक, ये हमारी रॉक है। आप देखोगे कि देखोगे कि ये जो सूर्य है, सूर्य की जो किरणें हैं, ये किरणें इस चट्टान की गहराई तक चली जाती है और कुछ गहराई तक चली जाती है, यहाँ तक चली जाती है और यहाँ के जो कण है उनको गर्म कर देती है, जिस गर्म के कर्ण, गर्मी के करने के कारण जो ये चट्टान है, इस चट्टान की जो सेकंड लेयर है वो फैलना शुरू कर देती है। क्या होगी, वो फैलना शुरू कर देगी, क्योंकि ऊपर से गर्मी तो आ रही है बट वो जो, अ, उसका, अ, रेडिएशन है उस वो वापस नहीं हो रहा है, या फिर जो, अ, इस प्रकार का जैसे हम देखते हैं कि वो सिर्फ गर्मी आ तो रही है बट जा नहीं रही, जिसके कारण जो सेकंड लेयर है वो गर्म हो जाएगी। और जब गर्म हो जाएगी तो वो सेकंड लेयर, ये वाली जो सेकंड लेयर है, ये हम सेकंड लेयर मान लेते हैं इसकी, ये जो इसकी सेकंड लेयर है वो मान लेते हैं, और दोस्तों ये इसकी थर्ड लेयर मान लेते हैं। तो क्या होगा, जब ऊपर से तापमान बढ़ेगा तो ये सेकंड लेयर ये फैलना शुरू हो जाएगी और ये सेकंड लेयर फैलेगी, अब ये ऊपर की तरफ फैलेगी, और जब ये ऊपर की तरफ फैलेगी, इस साइड फैलेगी, तो क्या होगा, ये जो लेयर है, ये जो ऊपर की लेयर है दोस्तों, ये भी कुछ ऊपर उठ जाएगी, ये भी कुछ ऊपर उठेगी ना, ये भी ऊपर तक उठ जाएगी, मतलब यहाँ तक ये उठ जाएगी, क्योंकि गर्मी के कारण ये यहाँ तक उठ गई पहले वाली लेयर। ये जो फर्स्ट लेयर थी, ये सेकंड लेयर थी हमारी, और ये थर्ड लेयर थी। ये फर्स्ट लेयर कहाँ तक पहुँच गई, यहाँ तक पहुँच गई, इसको फर्स्ट डे कह देते हैं, यहाँ तक पहुँच गई। और जब ठंड हुई रात को, जब टेम्परेचर कम हुआ, तो दोबारा से फिर ये इस स्थान पर आ गई। अब जब ये ऊपर चली गई लेयर और नीचे आ गई, ऊपर चली गई और नीचे आ गई, तो क्या होगा कि धीरे धीरे ये जो लेयर है ये अपनी जगह, जो अपना विस्तार है वो कंटिन्यू रखती है। और जब ये कंटिन्यू रखती है और जब ये छोटा करती है, फिर बढ़ाती है, फिर छोटा रखती है, तो ऊपर के जो ये चट्टान है, ये जो हमारा, अ, पूरी की पूरी चट्टान है, उसके ऊपर से एक पूरी परत, एक पूरी की पूरी परत उतर जाती है, जिसको ओनियन weathering भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ओनियन weathering. अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट, ये बात आपको समझ आई कि यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ा और बढ़ने के कारण ये जो रोक थी, ये जो रोक थी ये यहाँ तक फैली, फिर थर्ड ये यहाँ तक फैली, और जब ये दोबारा इसी जगह पे आई तो ये पूरी की पूरी परत है, ये पूरी की पूरी ऊपर वाली परत एक साइड गिर जाती है क्रैक के कारण और हवा के कारण। ठीक है, टेम्परेचर बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ने के कारण हवा भी इसके ऊपर लगी, हवा का भी प्रेशर बढ़ा, टेम्परेचर तो था ही था, टेम्परेचर के कारण फैलाव हुआ, और फिर जो हवा थी, ये जो यही चट्टान है, इसके ऊपर जब हवा भी लगती है, इस साइड से हवा चल रही है, तो ये ऊपर से तो टेम्परेचर इसका, सूर्य का और इस साइड से हवा का प्रेशर है, तो क्या होगी, ये जो कोई रोक थी, ऐसे ये रोक थी, इस रोक के ऊपर जब इस साइड से हवा का प्रेशर हुआ, दबाव हुआ और ऊपर से तापमान का दबाव हुआ, तो इसके ऊपर से जो पूरे के पूरे जो छिलके हैं, पूरे के पूरे जो परत है वो एक साइड अट जाती है, या इसको बोलते हैं हम लोग physical weathering. नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, आप देखोगे दोस्तों इस इस चट्टान को देखो, आपको समझ आ जाएगा। देखो ये जो चट्टान है, ये जो पूरी की पूरी चट्टान है, इस चट्टान के अंदर क्या है कि हवा के कारण, तापमान के कारण, जल के कारण या हिमानी के कारण इसका ऊपरली जो परत है, इस परत का अपरदन हो जाता है। ये जो परत है, इस परत का अपरदन हो जाता है और ये परत जब हट जाएगी तो नीचे ये जो रोक थी ये वापस बाहर आ जाती है, बाहर आ जाती है ना। अब देखो ये रोक है, इस रोक के ऊपर कितनी मिट्टी थी, इस मिट्टी का दबाव है ना, और मिट्टी का दबाव हो तो आप लोगों ने देखा था कि डेंसिटी, डेंसिटी मतलब दबाना, मतलब उसके ऊपर प्रेशर है, और प्रेशर है तो इसका साइज क्या था दोस्तों, छोटा था, छोटा साइज था ना। बट जैसे ही ये टेम्परेचर इससे, जैसे ही ये इसकी दबाव इसके ऊपर से रिलीज हुआ, मतलब ये जैसे ये ऊपर से हटी तो इसने क्या किया, अपना विस्तार करना शुरू कर दिया, विस्तार करना शुरू कर दिया ना, क्योंकि अब इसके ऊपर दबाव है नहीं। और जब इसने विस्तार करना शुरू कर दिया तो जो इसके अंदर जो मजबूती थी, अब जो मजबूती है इसके अंदर वो कम हो जाएगी, क्योंकि जो कण है वो दूर दूर हो जाएंगे। डेंसिटी तो मतलब यही हुई ना। अब डेंसिटी, एक तो कुछ मॉलिक्यूल ऐसे हैं, एक के पास एक है और एक रोक ये है, तो इसमें आप बता सकते हैं ना कि इसकी जो डेंसिटी है, जो इसकी डेंसिटी है दोस्तों वो कम है, और जो इसकी डेंसिटी है, जो डेंसिटी है वो ज्यादा है। तो ये, ये सिचुएशन थी और ये, ये सिचुएशन है। अब आप समझ ही सकते कि ये ज्यादा मजबूत थी और ये कम मजबूत है, जिसके कारण इसका दोस्तों अपरदन हो जाता है, प्रेशर के रिलीज होने के कारण, दबाव के दूर होने के कारण। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अब chemical weathering, अभी तक हम लोगों ने क्या देखा था, physical weathering. और physical weathering में भी हम लोगों ने देखा था कि भाई physical weathering होती कैसे है। और physical weathering में अभी, अभी तक हम लोगों ने देखा कि टेम्परेचर के कारण physical weathering होती है। सेकंड हम लोगों ने देखा कि वह टेम्परेचर और एयर के कारण physical weathering होती है। और उसके बाद हम लोगों ने देखा था टेम्परेचर और बारिश जो है उसके कारण physical weathering होती है। और नेक्स्ट क्या है, अब करते हैं सेकंड हम chemical weathering. Chemical weathering है, केमिकल का मतलब यहाँ पर आप देखते हो जैसे कि साइंस के अंदर जो घटनाएँ घटती है, जो साइंस के अंदर जो आप देखते हैं कि जो रिएक्शन होते हैं, और रिएक्शन क्या होते हैं कि दो जो अलग-अलग तरह के जो पदार्थ है उन पदार्थों को जब मिलाया जाता है तो क्या होता है, एक रासायनिक प्रक्रिया होती है जिसके अंदर एक कुछ रिजल्ट हमारे सामने आते हैं। तो वही सेम टू सेम प्रकृति के अंदर भी होता है। अब कैसे होता है दोस्तों, आप लोगों को सभी को पता है कि जो हमारी वायु है उसके अंदर ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन है ना, सबसे ज्यादा क्या है, नाइट्रोजन, सेकंड क्या है, ऑक्सीजन। और ऑक्सीजन भी कितनी है, 21%। तो जो वायु की जो ऑक्सीजन है, जब O2, कौन सी वायु की, जब किसी हवा की O2 oxygen किसी चट्टान की, जब किसी चट्टान की मॉलिक्यूल से, मतलब आपको पता है कि ये जो रॉक है, ये जो रॉक है, मतलब एग्नियस रॉक इसको मान लेते हैं हम लोग, कोई अग्नेय चट्टान मान लेते हैं, और जिसके अंदर लोहे के कुछ कण हैं, ठीक है, एक लोहे के कण की लेयर है, जैसे ये इतना सारा एरिया लोहे का है, इतना सारा फिर एरिया लोहे का है, इतना सारा फिर एरिया लोहे का है, जब भी हम लोगों को चमक के साथ दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस जो लोहे के कण है, ये जो लोहे के जो पार्ट हैं, पैचेस हैं, इन पैचेस के साथ जब ऑक्सीजन इसके साथ रिएक्शन करती है, इसके साथ रिएक्शन करती है, इसके साथ रिएक्शन करती है, तो आप देखते हो कि जब आप, आप किसी लोहे को बाहर रख देते हैं तो उस पे क्या होगा, उस लोहे पे जंग लग जाता है, और जब वो जंग लग जाता है तो लोहा कमजोर हो जाता है। वही सेम प्रक्रिया रॉक्स के अंदर होती है दोस्तों, चट्टानों के अंदर होती है। तो जिस भी चट्टान के अंदर लोहे की मात्रा ज्यादा होती है तो वो ऑक्सीजन उसके साथ रिएक्शन करती है और क्या बना जाती है, ऑक्साइड बना देती है, और जिसके कारण इस चट्टान का अंदर जो स्ट्रक्चर था वो लूज हो जाता है, ढीला पड़ जाता है, जिसके कारण ये चट्टान टूट जाती है या फिर छोटे-छोटे भागों में कन्वर्ट हो जाती है। आगे देखते हैं, अब ऑक्सीडेशन है तो आप लोगों ने देखा होगा कार्बोनेशन भी होना चाहिए, कार्बोनेशन भी होना चाहिए ना। अब आप देखो कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन भी वायु के अंदर है तो कार्बन भी वायु के अंदर ही है। जो ऑक्सीजन है उसी प्रकार कार्बन भी वायु के अंदर है। और जब ऑक्सीजन लोहे के साथ क्रिया, रासायनिक क्रिया कर सकती है तो कार्बन भी किसी न किसी पदार्थ के साथ क्रिया करेगा। तो जिन चट्टानों के अंदर, जिन चट्टानों के अंदर कार्बन की मात्रा होगी या कैल्शियम की मात्रा होगी, उनके साथ कार्बन प्रतिक्रिया करेगा, कार्बन उसके अंदर डिजोल्व हो जाएगा। मतलब आपको पता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो पानी के अंदर घुल सकती है, डिजोल्व हो सकती है। जैसा कि हम हमारे जो पेय पदार्थ हैं, कोक वगैरह, पेप्सी वगैरह देखते हैं, उसमें भी कार्बन घुली होती है। तो किसमें घुली होती है? वो पानी में। तो वो पानी में घुल सकती है, तो किसी रॉक के अंदर भी जो वाटर है, वाटर की जो क्वांटिटी है उसमें मिल सकती है वो। और जब वो उसके अंदर मिलेगी तो जो उसके मॉलिक्यूल है उन मॉलिक्यूलों को लूज कर देगी, और लूज करने के कारण उस चट्टान का अपरदन या अपक्षय, सॉरी अपक्षय निर्धारित है, उसका जो डिग्रेडेशन है वो श्योर है, या डिकम्पोजिशन, क्योंकि जो कार्बोनेशन है वो डिकम्पोजिशन भी होते हैं। इसको और अच्छे से देखते हैं। Carbonation is the reaction of the carbonate and the bicarbonate with the minerals and is a common process helping to break down carbonate minerals, carbon dioxide from the atmosphere and the soil. दोस्तों वही बात इसने बोली है कि ये जो रॉक देख रहे हैं आप, ये जो रॉक हमारे सामने है, तो उसमें क्या है कि जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस इसके एरिया के अंदर जितने भी minerals थे, जिस भी मिनरल से ये प्रक्रिया कर सकती है, रासायनिक क्रिया कर सकती थी, उन मिनरल से इसने रासायनिक क्रिया की, और जहां जहां पर भी इसने रासायनिक क्रिया की तो उन minerals को इन्होंने, इसने ये जो एक गैस थी कार्बन डाइऑक्साइड थी, उसने इसको डिजोल्व कर लिया, या फिर इसने क्या कर लिया, उसको इसने मिक्स कर लिया और उसका स्वरूप बदल गया। जैसे कि जब चूना पत्थर या कार्बन को, जब कार्बन को कैल्शियम चूना पत्थर के साथ मिलाते हैं तो क्या कन्वर्ट हो जाता है, कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट के अंदर। मतलब ये चूना पत्थर था, ये मॉलिक्यूल चूना पत्थर का था, और ये मॉलिक्यूल किसका था, CO2 का। जब ये इसके अंदर मिलाते हैं, जब ये इसके साथ मिलता है तो क्या बन जाता है ये कार्बन, सॉरी कैल्शियम कार्बोनेट। अब स्ट्रक्चर बदल गया ना हमारा। और जब स्ट्रक्चर बदल जाता है, जब किसी चट्टान का जो रासायनिक परिवर्तन से उसका जो संरचना बदल जाती है, तो उसके अंदर क्रैक आ जाते हैं या उसका अपक्षय हो जाता है। थर्ड देखते हैं दोस्तों, हाइड्रेशन, हाइड्रोजन का, हाइड्रो का मतलब क्या होता है? पानी। क्या होता है? पानी। Hydration is the chemical addition of water. अब देखते हैं, वही सब कुछ बात है, सेम टू सेम, कोई डिफरेंस नहीं है दोस्तों। हम लोगों ने देखा था कि पहले जो चट्टानें थी उन चट्टानों में कुछ मिनरल हैं वो ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया कर सकते हैं, कुछ मिनरल हैं वो कार्बन के साथ प्रतिक्रिया कर सकते हैं। ऑक्सीजन वाले ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया करेंगे तो चट्टान लूज हो जाएगी, कार्बन वाले कार्बन के साथ जैसे चूने के साथ प्रतिक्रिया करेंगे तो हमारी चट्टान लूज हो जाएगी या ढीली पड़ जाएगी। उसी प्रकार जो हमारे वेदर है, जो हमारा एनवायरनमेंट है, उसके अंदर आप को देखते हैं कि ह्यूमिडिटी है, और ह्यूमिडिटी क्या है, मतलब वहां पे पानी है। और जब वो पानी किसी चट्टान के खनिजों के साथ मिलता है, जब वो पानी किसी चट्टान के खनिजों के साथ मिलता है तो वो उनके साथ रासायनिक क्रिया करता है। और जब रासायनिक क्रिया करेगा तो क्या होगा, इसके अंदर जो, इसके अंदर जो मॉलिक्यूल है, ये जो मॉलिक्यूल है, इन मॉलिक्यूल को क्या करेगा पानी, अपने साथ डिजोल्व कर देगा। और डिजोल्व कर देगा तो क्या करेगा, धीरे धीरे ये जो मॉलिक्यूल है ये नीचे आ जाएंगे, ये नीचे आ जाएंगे ना, अब ये नीचे इकट्ठे होते जाएंगे, यहाँ पे इकट्ठे होते जाएंगे, और जो ऊपर का जो एरिया था, ये जो एरिया था ये नीचे आ गया, ये भी नीचे आ गया, ये भी नीचे आ गया, तो क्या होगा, गैप हो जाएगा चट्टान के अंदर, छोटे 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 गैप हो जाएंगे। और जब गैप हो जाएंगे तो धीरे धीरे चट्टान का क्या हो जाएगा, अपक्षय हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, सॉल्यूशन। सॉल्यूशन का मतलब वही है, सॉल्यूशन का मतलब घुलना। और घुलना क्या है कि किसी रॉक के अंदर जब बहुत सारी मतलब अलग-अलग तरह की जो क्रियाएं होती है, जैसे जिसके अंदर वाटर भी हो गया, ऑक्सीजन भी हो गया, क्या हो गया, वाटर भी हो गया और एयर भी हो गया, क्योंकि दोनों के अंदर गैसेस है ना। जब ये गैसेस, जब ये गैसें जिसी, जब किसी चट्टान के साथ मिलती हैं, मिक्स होती हैं, तो उनके जो minerals है उनको डिजोल्व कर देती है, उनको अपने अंदर घोल देती है या उनके रूप परिवर्तित कर देती है। जब उनका रूप परिवर्तन होगा तो दोस्तों क्या हो जाएगा, वो जब रूप परिवर्तन हो जाएगा, जैसे कि कोई minerals लगा लेते हैं हम, कोई ए minerals है, ए minerals है, इसके ऊपर किसने वार किया, एयर ने, और सेकंड इसके ऊपर वार किया वाटर ने। एयर और वाटर ने जब इसके ऊपर minerals के ऊपर वार किया तो इसने अपना साइज क्या कर दिया, बढ़ा दिया। जब इसके ऊपर किया तो इसने अपना साइज बढ़ा दिया और ये इतना बड़ा कर लिया।
ठीक है, एक बी minerals था, बी minerals के ऊपर भी किसने, एयर ने और वाटर ने, एच टू ओ, वाटर ने इसके ऊपर अटैक किया, तो इसने क्या किया, अपना साइज छोटा कर दिया केमिकल रिएक्शन के कारण। तो ये जो बड़ा होना और जो छोटा होना है, ये जो क्रिया है, ये जो प्रक्रिया है वो सॉल्यूशन कहलाती है या घुलना कहलाती है, क्योंकि इसके साथ मिक्स हुआ और मिक्स हुआ तो इस इन दो चीजों ने, एयर ने और जो हाइड्रो जो वाटर है, इसने इसको अपने अंदर घोल लिया और घोल के क्या हो गया कि अब इसका रूप परिवर्तित हो गया और ये छोटे भागों में डिवाइड हो गया। अब छोटे भाग में डिवाइड हो गया तो घोलने के कारण क्या क्रिया होगी, वो क्रिया नीचे की तरफ चलती जाएगी। ये जो रॉक थी, इस, इसी रॉक के अंदर ये जो minerals थे, घुलने के कारण क्या होंगे, या तो फिर ये बाहर गिर जाएंगे या फिर ये नीचे आ जाएंगे। और इस प्रकार की क्रिया के कारण ये जो रॉक है, इस रॉक के अंदर छिद्र हो जाते हैं, छिद्र हो जाते हैं। दोस्तों इस क्रिया को बोलते हैं सॉल्यूशन। अब देखते हैं अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, physical weathering, second chemical weathering. Physical weathering देख चुके हैं। अब physical weathering के बाद क्या है, chemical weathering भी देख चुके हैं, कार्बन हाइड्रेशन, सॉल्यूशन, कार्बनाइजेशन और ऑक्सीडेशन, ये कुछ देख चुके हैं ना। अब देख लेते हैं बायोलॉजिकल। और बायोलॉजिकल का मतलब, बायो का मतलब आप भी पता है सभी को, बायो का मतलब होता है जीव। अब जीवों के कारण भी आपको लगता है कि जो हमारी चट्टानें हैं उन पे प्रभाव पड़ता है। हाँ दोस्तों, जीवों के कारण भी हमारा प्रभाव पड़ता है। अब जीव जंतु क्या है, पौधे भी जीव जंतु हैं, सॉरी पौधे भी बायो, पौधे, जीव जंतु, मनुष्य क्या है, ये सारे के सारे क्या हैं, बायोलॉजिकल एजेंट है, जिनके अंदर क्या है, ये सभी के सभी हम किसके अंदर पढ़ते हैं, बायोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं ना। तो ये क्या चट्टानों के ऊपर प्रभाव डालते हैं, सीधा सीधा आप देखते हो दोस्तों। जो एनिमल, सबसे पहले हम एनिमल के बारे में बात करते हैं। तो एनिमल कौन से, कौन से एनिमल जो बिल बनाते हैं, जो पृथ्वी के अंदर रहते हैं, जिसमें क्या हो गया, चूहा हो गया, चूहा, जो चींटियाँ हैं और बहुत सारे जो बिलाव हैं जो आप देखते हो मरुस्थल के अंदर रहते हैं और अलग अलग जैसे खरगोश, खरगोश भी क्या करता है, बिल बना के रहता है, या फिर सांप देखते हो, स्नेक देखते हो, वो क्या है कि वो बिल बना के रहते हैं और बिल, बिल बनने के कारण कोई भी रोक है धीरे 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 कमजोर होनी शुरू हो जाएगी और कमजोर होनी शुरू हो जाएगी तो थोड़े से दिन बाद वो दोस्तों गिर जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, ये हो गया जीवों के कारण, मतलब अब सेकंड देखो वेजिटेशन के कारण। वेजिटेशन का आपको एग्जांपल एक मैंने दिया भी था कि आपके घरों के नजदीक आप जो पीपल का पौधा देखते हैं, जो बरगद का पौधा देखते हैं, वो दोस्तों कहीं भी हो जाता है, किसी दीवार पर हो जाता है या किसी टैंक के जो पानी की टंकी है उसके पास हो जाता है, तो उसके कारण क्या होता है कि वो धीरे धीरे टंकी कमजोर हो जाती है। उसी प्रकार जो बहुत सारे पौधे हैं वो किसी न किसी रोग के नजदीक उत्पन्न होते हैं, पर धीरे धीरे जब उसकी जड़ें फैलती हैं, ये जड़ें धीरे धीरे फैलती हैं तो जो रोक है, जो चट्टान है, उसको ढीला कर देती हैं और क्या कर देती हैं, उसका विस्तार करके उसको गिरा देती हैं, तोड़ देती हैं, जिसके कारण रोक का अपक्षय हो जाता है। मानव, मानव भी चट्टानों को प्रभावित करता है, डायरेक्ट रूप से प्रभावित करता है। आप देखते हैं खदानें, तो कुछ जो छोटी-छोटी खदानें हैं और जो कुछ बड़ी खदानें हैं, जो कुछ छोटी-छोटी खदानें हैं, ये खदानें क्या करते हैं, ये छोटे-छोटे बिल या जो छोटे-छोटे कुएँ हैं वो खोद दिए जाते हैं और किसी रोक के ऊपर ड्रिल कर दिया जाता है। तो ड्रिल करने के बाद धीरे-धीरे वहां पे क्या है, वाटर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है या एयर उसके ऊपर प्रेशर डालना शुरू कर देती है, या जो मानव एक्टिविटी है जैसे बड़े-बड़े बुलडोजर हैं या फिर बड़ी जो मशीनरी है उसके ऊपर काम करना शुरू कर देती है, तो धीरे-धीरे क्या है वो चट्टान वो टूट जाती है। तो मानव प्रभावित करता है। फोर्थ, फोर्थ देखते हैं बायोकेमिकल। बायोकेमिकल जिसको हम लोगों ने पहले नहीं लिखा था, बायोलॉजिकल जो, अ, weathering है उसी का पार्ट है, बट इसको एक अलग तरीके से पढ़ते हैं। अभी तक देखा था कि हम लोगों ने बायोलॉजिकल के अंदर डायरेक्ट रूप से प्रभावित करते हैं, बट यहाँ पर है बायोकेमिकल, मतलब कुछ जो बायोलॉजिकल एजेंट हैं या कुछ जो हमारे जीव जंतु हैं या जो कुछ हमारे पौधे हैं वो एक minerals छोड़ते हैं या फिर वो कुछ केमिकल रिएक्शन करते हैं जिसके कारण चट्टानें लूज पड़ जाते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, काई। जो काई है, ये काई किसी चट्टान पे आप देखोगे, ये जो चट्टान है जहां पर पानी के नजदीक की कोई चट्टान होती है, उस चट्टान के ऊपर धीरे-धीरे काई जमनी शुरू हो जाती है। ये देखो आप, और ये जो काई जमनी शुरू हो जाएगी तो ये जो चट्टान है इसका जो स्वभाव है वो परिवर्तित हो जाएगा। मतलब इसके नीचे की जो चट्टान है उस चट्टान का जो स्ट्रक्चर है वो बदलना शुरू हो जाता है। क्यों बदलना शुरू हो जाता है? जो हमारी काई है उस काई के कारण केमिकल कुछ रिलीज होते हैं और वो केमिकल धीरे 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 इस रॉक के अंदर गहराई तक चले जाते हैं, जिसके कारण इस चट्टान की weathering हो जाती है, इस चट्टान का अपक्षय हो जाता है। उसी प्रकार मानव, मानव जब या, या जीव जंतु, जैसा कि हम लोग देखते हैं कि जो हमारा टॉयलेट है, जब हम टॉयलेट करते हैं या जीव जंतु टॉयलेट करते हैं या फिर अलग अलग जो जीव जंतु है उनके जो टॉयलेट है उसके अंदर अलग अलग तरह के केमिकल निकलते हैं। जैसे मानव है उसके अंदर नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा होता है और जब नाइट्रोजन किसी चट्टान के ऊपर या किसी मिट्टी के ऊपर डाला जाता है तो वहाँ पर उसकी जो केमिकल स्ट्रक्चर है उसके ऊपर परिवर्तन डालता है। उसी प्रकार अलग अलग जीव जंतु है सभी के उसके अंदर यूरिन के अंदर अलग अलग तरह के केमिकल अलग अलग तरह से चट्टानों को प्रभावित करते हैं, जिसके कारण भी अपक्षय होता है। अब इंपॉर्टेंस दोस्तों, अभी तक जो हमने पढ़ा कि weathering, यार weathering क्या थी ये हम लोगों ने देखा, weathering क्यों होती है ये देखा, weathering के टाइप देखे, physical weathering देखी। physical weathering में हम लोगों ने क्या देखा कि टेम्परेचर के कारण, physical weathering में क्या देखा ना, टेम्परेचर के कारण देखा हम लोगों ने, एयर के कारण देखा, टेम्परेचर प्लस रेन के कारण देखा, टेम्परेचर प्लस एयर के कारण देखा, ये कुछ देखा ना हम लोगों ने। और उसके बाद कुछ और, उसके बाद हम लोगों ने केमिकल देखा, केमिकल में हम लोगों ने हाइड्रोजन के कारण देखा, ऑक्सीजन के कारण देखा, वाटर के कारण देखा और CO2 कार्बन के कारण देखा कि उनका डिजोल्व होता है। उसके बाद हमने देखा बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल में हम लोगों ने वुमेन देखा, वुमेन के कारण, वेजिटेशन के कारण, और उसके बाद क्या है कि जो जीव जंतु है या जो पौधे हैं या फिर क्या बोलते हैं उनके को, जैसे रेट का एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, या जो गिलहरी है उनका मैंने एग्जाम्पल बताया था, खरगोश का या फिर स्नेक का आपको एग्जाम्पल बताया था। इसके कारण हम लोगों ने देखा। और एक फोर देखा था बायोकेमिकल, जो पिछला काई के बारे में मैंने आपको बताया। अब ये देखा कि ये weathering तो करते हैं, ये चट्टानों को तोड़ते तो हैं, पर इसका फायदा क्या होता है, क्यों पढ़ा जा रहा है ये, मतलब क्यों पढ़े हम लोग weathering को, क्या जरूरी है, काम तो चल सकता था। तो दोस्तों इसकी भी इंपॉर्टेंस है, इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए है दोस्तों, अगर ये एजेंट किसी रोग के ऊपर काम नहीं करते तो हम लोगों को क्या नहीं मिलती, सॉइल।
सोइल हम लोगों को नहीं मिलती। अब सोइल नहीं मिलती तो हम लोग क्या कर नहीं, एग्रीकल्चर नहीं कर सकते थे, और एग्रीकल्चर नहीं करते तो हमारा जो प्राइमरी जो काम था आ, क्या था वो हमारा एग्रीकल्चर था या फिर पशुपालन था। अब सोइल नहीं होती तो घास नहीं होता, घास नहीं होता तो वेजिटेशन, वेजिटेशन नहीं होती तो उसके बाद हमारा जो इन्वायरमेंट था वो पूर्ण रूप से प्रभावित या जो वर्तमान का जो इन्वायरमेंट है वो हमें प्राप्त नहीं होता। सेकंड इंपॉर्टेंस क्या है कि ये अगर नहीं होते तो हमें लैंड फॉर्म, जो लैंड फॉर्म है वो भी हम लोगों को नहीं प्राप्त होते, नहीं होते था। जो लैंड फॉर्म हम लोगों को नहीं मिलते, जो वेजिटेशन हम लोगों को नहीं मिलती, तो हमारा जो वेदर है वो वेदर भी हम लोगों का एक अलग तरीके का होता। तो ये जो तीन चार मेन मेन कारण है, इसलिए हम लोगों को weathering पढ़नी जरूरी है। दोस्तों अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, weathering के बेसिक से लेके उसको डीप तक हम लोगों ने इसकी स्टडी की। और दोस्तों जो जियोलॉजी के जो स्टूडेंट है और जो geography के स्टूडेंट है, उन दोनों के लिए ही ये जो विषय है वो बहुत काम का विषय है। और उससे अलग जो भी अलग लोग हैं जो भूगोल विषय के अंदर या geography के अंदर इंटरेस्ट है रखते हैं, उनके लिए भी बहुत ये काम का है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये जो लेक्चर है आपको पसंद आया होगा। अगर आपके पास कोई सजेशन है तो आप प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए ताकि हम नेक्स्ट उसको ऐड कर सकें। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको लगा हो कि इस पे ऊपर काम किया गया है, तो आप इसमें ज़रूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद।